हेलो फ्रेंड्स, मैं हरण प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम लोग अर्थशास्त्र के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है तटस्थता वक्र अथवा उदासीनता वक्र विश्लेषण, हम आज इसका अध्ययन करेंगे जिसका नाम है तटस्थता वक्र अथवा उदासीनता वक्र विश्लेषण, जिसे अंधिमान वक्र विश्लेषण के नाम से भी जाना जाता है और इंग्लिश में इसे Indifference curve एनालिसिस बोलते हैं। इसके पहले जो है हमने मार्शल का तुष्टि गुण का सिद्धांत पढ़ा था और इस वाले वीडियो में हम लोग तटस्थता वक्र अथवा उदासीनता वक्र विश्लेषण का अध्ययन करेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। देखिए, प्रोफेसर मार्शल ने उपयोगिता को मुद्रा रूपी मापदंड से मापा था। हमने जब तुष्टिगुण सिद्धांत को बताया था प्रोफेसर मार्शल का, तो उसमें जो है जो प्रोफेसर मार्शल थे वह जो है उपयोगिता को मुद्रा रूपी मापदंड से मापते थे। उनका मानना था कि उपयोगिता को जो है मुद्रा रूपी मापदंड से मापा जा सकता है। मार्शल महोदय ने मांग के विषय में गणनावाचक सीमांत तुष्टिगुण विश्लेषण की व्याख्या की। मार्शल महोदय ने मांग के विषय में गणनावाचक सीमांत तुष्टिगुण विश्लेषण की व्याख्या की। इस अध्याय में में हम मांग विश्लेषण का आधुनिक ढंग से, जिसे अंधिमान वक्र विश्लेषण भी कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, मांग का अंधिमान वक्र विश्लेषण भी कहते हैं और या तटस्थता वक्र अथवा उदासीनता वक्र विश्लेषण भी कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग जो है मांग का अंधिमान वक्र विश्लेषण की आधुनिक रूप से व्याख्या करेंगे। सबसे पहले मैं थोड़ा सा इसके हिस्ट्री के बारे में बता दूँ। देखिए, अंधमान अंधिमान वक्रों की तकनीकी सर्वप्रथम एजवर्थ ने निकाली थी। एजवर्थ महोदय ने इस तकनीकी को सर्वप्रथम निकाला था या सर्वप्रथम इस तकनीक का प्रयोग किया था, किंतु उसने अंधिमान वक्रों की सहायता से मांग का विश्लेषण नहीं किया। सर्वप्रथम एजवर्थ महोदय ने अंधिमान वक्र की तकनीकी का प्रयोग किया, लेकिन उन्होंने अंधिमान वक्रों की सहायता से मांग का विश्लेषण नहीं किया। किंतु अंधिमान वक्रों को अधिक विस्तृत रूप से उपभोक्ता की मांग का विश्लेषण करने के लिए जे आर हिक्स और आरजीडी एलन ने प्रयोग किया। देखिए, यहां पर इस तथ्य को मैंने लिखा भी है कि उदासीनता वक्र पर सर्वप्रथम विचार जो है एजवर्थ महोदय ने अठारह सौ इक्यासी में दिया। मांग का विश्लेषण करने के लिए जे आर हिक्स और आरजीडी एलन ने अंधिमान वक्रों का अधिक विस्तृत रूप से प्रयोग किया। उन्होंने संयुक्त रूप से एक निबंध प्रकाशित किया जिसमें उन्होंने मार्शल की तुष्टिगुण विश्लेषण की कटु आलोचना की और उसके स्थान पर अंधिमान वक्रों द्वारा उपभोक्ता की मांग का विश्लेषण करने के लिए प्रबल समर्थन किया। सन उन्नीस सौ उनतालीस में हिक्स ने अपनी वैल्यू एंड कैपिटल नामक पुस्तक में अंधिमान वक्रों की सहायता से उपभोक्ता की मांग की पहले से अधिक विस्तृत और गहन रूप से व्याख्या की।
ये रहा कुछ इसके हिस्ट्री से संबंधित। अब आइए समझते हैं कि उदासीनता वक्र विश्लेषण में उदासीनता वक्र या तटस्थता वक्र या अधिमान वक्र का का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पर हमने रेड, यहाँ पर लिखा हुआ है कि तटस्था वक्र का मतलब क्या होता है। देखिए, तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। फिर से पढ़िए इसको। तटस्था तटस्था वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। इस परिभाषा को मैं इस चित्र के माध्यम से भी आपको समझा रहा हूँ। देखिए, यह जो है आईसी Indifference curve, यह उदासीनता वक्र है। यहाँ इधर वाई है, मतलब इधर वाई एक्सिस पर वाई वस्तु है और यहाँ ओ एक्स एक्सिस पर एक्स वस्तु है। यहाँ दो डिफरेंस टाइप की वस्तुएँ हैं, एक्स और वाई है। अब देखिए, मैंने अभी क्या कहा, तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विभिन्न बिंदु हैं। ये उपभोक्ता, यह जो है Indifference curve है, उदासीनता वक्र है। अब यहाँ पर देखिए विभिन्न बिंदु है, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है। यह क्या है? यह प्रत्येक बिंदु दो विभिन्न वस्तुएँ हैं, मतलब वाई, इधर वाई है और इधर एक्स है, दो विभिन्न वस्तुओं का भिन्न भिन्न संयोग है। और यह भिन्न भिन्न संयोग जो है मत, उप, उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त करते हैं। मतलब यहाँ पर ए पर भी, बी पर भी, सी पर भी। इसका कहने मतलब यह है कि जैसे देखिए यहाँ पर, जैसे यहाँ पर वस्तु की बीस इकाई है और यहाँ पर वाई की बीस इकाई है और एक्स की दो इकाई है। अब यह एक संयोग है, उपभोक्ता द्वारा वस्तु का उपभोग करने का एक संयोग है कि वह वाई की बीस इकाई उपभोग करता है और एक्स की दो इकाई। अब नीचे देखिए, नीचे जो है ये दूसरा संयोग है, वह वाई की पंद्रह इकाई का उपभोग करता है और एक्स की फोर इकाई का। थर्ड वाले में देखिए, यहाँ पर वाई की ग्यारह इकाई का प्रयोग करता है और एक्स की सिक्स इकाई का। उसी तरह नीचे है, यहाँ पर आठ इकाई और यहाँ पर एक्स वाई की आठ इकाई का और एक्स की आठ इकाई का। नीचे वाले पर वाई की सिक्स इकाई का और यहाँ पर दस, यहाँ पर एक्स की टेन इकाई का प्रयोग करता है। अब लेकिन यहाँ, यहाँ पर देख, यहाँ पर वस्तुओं की मात्रा बदल रही है, लेकिन, लेकिन ए बी सी डी और ई इन चारों बिंदुओं पर उपभोक्ता को जो है इन दोनों वस्तुओं का उपभोग, उपभोग करने के बाद जो संतुष्टि प्राप्त हो रही है वह समान है। तो यह तो मैंने तो मैंने अभी आपको यही परिभाषा बताई कि यह तटस्थता वक्र क्या है। अभी मैंने बताया कि तटस्थता वक्र जो है दो वस्तु, देखिए एक वस्तु ये है और एक ये वस्तु ये है, दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों, देखिए विभिन्न संयोग है ना, बीस, बीस वाई, बीस वाई वस्तु है, दो एक्स वस्तु है, पंद्रह वाई वस्तु है, चार एक्स वस्तु है, ग्यारह वाई वस्तु है, सिक्स एक्स वस्तु है। तो क्या कर रहा है तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ है। देखिए ना, विभिन्न संयोगों को व्यक्त कर रहे हैं A B C D E, यह विभिन्न बिंदुओं का करा कि तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। अब आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा, ये परिभाषा आपको एकदम स्पष्ट हो गई होगी। तो फ्रेंड्स, यह जो है उदासीनता वक्र हमको प्राप्त कैसे होता है, तो ये उदासीनता वक्र हमको उदासीनता सूची से प्राप्त होता है। और उदासीनता सूची क्या होती है, वह जो उदासीनता सूची वह दो, दो, दो विभिन्न प्रकार की वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों की सूची होती है जो उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्रदान करती है। तो आइए हम उदासीनता अनुसूची को भी देखते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, मैंने अभी बताया कि जो तटस्थता वक्र है या जो उदासीनता वक्र है या जो अधिमान वक्र है, वह जो है तटस्थता अनुसूची से प्राप्त होता है। अब यहाँ पर देखिए तटस्थता अनुसूची क्या है कि यहाँ दो वस्तुएँ हैं, एक्स और वाई है। तटस्थता अनुसूची जो है दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को दर्शाती है जो उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्रदान करती है। अब देखिए यहाँ पर वस्तु का सहयोग दिया गया है A B C D E F. यहाँ पर वस्तु एक्स की मात्रा दी गई है, यहाँ पर वस्तु वस्तु वाई की, और यहाँ पर संतुष्टि को हमने के से के से यहाँ पर प्रदर्शित किया है, क्योंकि संतुष्टि क्या है, एक साइकोलॉजिकल थॉट है, एक मानसिक वृत्ति है, मानसिक विचार है, इसलिए इसको मापा नहीं जा सकता, इसको मापा नहीं जा सकता है, इसलिए हमने इसे के नियतांक से इसको प्रदर्शित किया है। मतलब कि अब यहाँ पर सभी में के है, इसका मतलब कि समान संतुष्टि प्राप्त हो रही है। जैसे पहला देखिए, यहाँ पर वस्तु एक्स की एक इकाई और वस्तु वाई की 25 इकाई का उपभोग उपभोग करता है उपभोक्ता, तो उससे के संतुष्टि प्राप्त होती है। अब नीचे वाले में अब वस्तु, अब वह जो है एक्स वस्तु की एक और मात्रा बढ़ाना चाहता है, उपभोक्ता जो है एक और मात्रा बढ़ाना चाहता है, तो वह वस्तु एक्स की दो इकाई का उपभोग करता है, तो वह जो है वस्तु वाई की कुछ मात्राएँ कम करेगा। कितनी मात्रा कम करा है यहाँ पर, 25 से 20 हो गया, मतलब 5 इकाई का उपभोग करा है, इसलिए करा है ताकि उसका संतुष्टि का स्तर जो समान अर्थात के बना रहे। फिर नीचे देखिए, वस्तु एक्स की वह 3 इकाई का प्रयोग करता है, वस्तु वाई की 16 इकाई का, अर्थात यहाँ पर देखिए वह वस्तु एक्स की एक मात्रा और बढ़ाना चाहता है। जब वह एक मात्रा और बढ़ाना चाहता है तो वह वाई वस्तु की कुछ मात्राएँ, कुछ मात्राओं का को, को छोड़ने के लिए तैयार होगा। कितनी मात्राओं को छोड़ने के लिए तैयार है, यहाँ पर ये 20 है, ये 16, मतलब 4 मात्राओं को छोड़ने के लिए तैयार है, इसलिए ताकि जो है जो एक्स और वाई वस्तु का वह उपभोग करा है उसे प्राप्त होने वाली संतुष्टि के जो है वह समान रहे। उसी तरह नीचे देखिए, यहाँ पर चार, चार एक्स वस्तु का उपभोग कर रहा है, यहाँ पर वस्तु वाई के की 13 इकाई का उपभोग कर रहा है। अब यहाँ पर वस्तु एक्स की एक और मात्रा बढ़ा रहा है, तब यहाँ पर वस्तु वाई की जो है तीन तीन इकाई को कम करना पड़ा है, और ताकि उसका जो है संतुष्टि, संतुष्टि का स्तर जो है एक्स वाई के उपभोग से समान बना रहे। उसे तो यहाँ पर देखिए नीचे, यहाँ पर एक इकाई और बढ़ा रहा है और यहाँ पर 13 से ग्यारह अर्थात 2 इकाई कम करा है, और जिससे उसको संतुष्टि का स्तर के प्राप्त रहे। उसी तरह यहाँ पर 6 इकाई और यहाँ पे 10 इकाई।
और यहाँ पर ताकि उसका संतुष्टि स्तर के समान बना रहे। लेकिन इस अनुसूची में आपको एक चीज और ध्यान रखनी होगी। यहाँ पर देखिए, जब उपभोक्ता एक वस्तु को बढ़ा, यहाँ पर एक इकाई प्रयोग करा है, यहाँ पर पच्चीस का, लेकिन जब वस्तु एक्स की एक और इकाई को बढ़ा रहा है तो वह वस्तु की कितनी इकाई को, को छोड़ रहा है, यहाँ पर पाँच इकाई को छोड़ा है। लेकिन दूसरे में देखिए, फिर एक इकाई बढ़ा रहा है तो यहाँ पर कितनी इकाई को छोड़ा है, पच्चीस, बीस में से सोलह गया, चार इकाई को, यानी यहाँ पर पाँच इकाई, यहाँ पर चार इकाई। फिर नीचे वाले देखिए, फिर एक इकाई वस्तु की एक्स, एक्स की एक इकाई बढ़ा के चार इकाई का उपभोग करा है, तो यहाँ पर सोलह, यहाँ पर जो है वाई की और इकाई कम करा है, कितनी, तीन इकाई। ऊपर पाँच था, नीचे चार छोड़ता है, फिर तीन छोड़ता है। फिर नीचे इस वाले में देखिए, इस वाले में तेरह तेरह में से ग्यारह मतलब दो इकाई, और फिर ग्यारह में से दस मतलब एक इकाई। अर्थात उसका यहाँ पर एक चीज ध्यान देने लायक है कि कि उपभोक्ता जो, जो वस्तु एक्स की एक, एक अतिरिक्त इकाई को बढ़ा रहा है तो वह वस्तु वाई की जो इकाई, इकाई का त्याग कर रहा है वह घटते क्रम में कर रहा है। ऊपर वाले में पाँच इकाई छोड़ता है, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। यहाँ पर ये बात, इस यह बात जो है नोटिसेबल है, ध्यान देने योग्य है। अब इसी तटस्थता अनुसूची को मैं फिर से उसी फिगर के द्वारा आपको एक बार फिर से समझा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर ये उदासीनता वक्र है, आईसी, आईसी मतलब Indifference curve. अब इधर जो है वाई वस्तु की इकाइयों को दर्शाया गया है और नीचे एक्स वस्तु की। तो मैंने अभी भी आपको इसका, इसकी, इसकी परिभाषा बताई थी कि तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बस, वस, वस्तु वाई की बीस इकाई का उपभोग कर रहा है तो और नीचे वस्तु एक्स की दो इकाई का उपभोग कर रहा है, तो उससे के के बराबर संतुष्टि प्राप्त हो रही है। नीचे वाले पर फिर वह क्या कर रहा है कि वस्तु एक्स की दो इकाई बढ़ा दे रहा है, तो जब वस्तु की दो एक्स, एक्स की दो इकाई बढ़ाएगा तो वस्तु की कुछ इकाइयों को वह त्याग करेगा ताकि उसका संतुष्टि का स्तर समान बना रहे, तो वह बीस में से पांच, पाँच इकाई का कम करेगा, अर्थात पंद्रह, पंद्रह वाई का उपभोग करेगा पंद्रह इकाई, और यहाँ चार इकाई एक्स का, तो वह जो है उसका संतुष्टि बी संतुष्टि स्तर पर आता है। अब ए और बी दोनों का संतुष्टि स्तर समान है। उसी तरह नीचे है, यहाँ पर ग्यारह वाई वस्तु की ग्यारह इकाई का प्रयोग करता है और यहाँ पर जो है एक्स वस्तु की सिक्स इकाई का प्रयोग करता है। नीचे वाले में इसकी अट्ठारह इकाई का प्रयोग करता है और इसकी एक्स वस्तु की आठ इकाई का प्रयोग करता है, सॉरी यहाँ पर आठ इकाई का प्रयोग करता है वाई वस्तु का और यहाँ पर एक्स की आठ इकाई का प्रयोग करता है। नीचे वाले पर वाई वस्तु की सिक्स इकाई का प्रयोग करता है और यहाँ पर एक्स इकाई, एक्स वस्तु की टेन इकाई का प्रयोग करता है। लेकिन यहाँ पर जो, यहाँ पर ये, यह जो है विभिन्न दो वस्तुओं का विभिन्न संयोग है, जो वस्तु को क्या कर रहा है, एक समान संतुष्टि प्रदान कर रहा है। तो यानी अर्थात ए बी सी डी और ई पर उस व्यक्ति को जो है समान संतुष्टि का स्तर प्राप्त हो रहा है। अब आइए कुछ और बातों को हम जान लेते हैं इसके संदर्भ में। तो फ्रेंड्स, अब जो है तटस्था वक्र की परिभाषा आपके मस्तिष्क में बैठ गई होगी। मैं एक बार फिर से उसको रिवाइज करा रहा हूँ कि तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। उदासीनता वक्र विश्लेषण के बारे में कुछ और भी बातें नोटिस करने लायक है, उसको ध्यान से सुनिए फ्रेंड्स। देखिए, उदासीनता वक्र विश्लेषण उपयोगिता के क्रमवाचक माप की विधि है। ध्यान सुनिएगा, क्या है? उदासीनता वक्र विश्लेषण उपयोगिता के क्रमवाचक माप की विधि है। यह दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करता है जो उपभोक्ता के सम, जो उपभोक्ता को समान संतुष्टि देते हैं। इस प्रकार उपभोक्ता उदासीनता वक्र पर स्थित किसी भी बिंदु के प्रति उदासीन एवं तटस्थ होगा। इस प्रकार उपभोक्ता जो है उदासीनता वक्र पर स्थित किसी भी बिंदु के प्रति उदासीन एवं तटस्थ, तटस्थ होगा। यही कारण है कि उदासीनता वक्र को समसंतुष्टि वक्र के नाम से जाना जाता है। उदासीनता वक्र, उदासीनता वक्र विश्लेषण जो है क्रमवाचक उपयोगिता की धारणा पर आधारित है। किस पर? उदासीनता वक्र विश्लेषण क्रमवाचक उपयोगिता की धारणा पर आधारित है, जबकि मार्शल का जो, जो तुष्टिगुण सिद्धांत था वह गणनावाचक उपयोगिता की धारणा पर आधारित था। इसलिए इसके अंतर्गत केवल उपभोक्ता को प्राप्त विभिन्न वस्तुओं की संतुष्टि की तुलना करते हैं। इसलिए हम जो है इसके अंतर्गत केवल उपभोक्ता को प्राप्त विभिन्न वस्तुओं की संतुष्टि की तुलना करते हैं। उदा, उदासीनता वक्र की सहायता से हम केवल इतना कह सकते हैं कि उपभोक्ता को एक संयोग से प्राप्त उपयोगिता दूसरे संयोग संयोग से प्राप्त उपयोगिता के समान है या अधिक है या कम है। फ्रेंड्स ध्यान सुनिएगा, जो उदासीनता वक्र विश्लेषण है क्रमवाचक उपयोगिता की धारणा पर आधारित न कि गणनावाचक। इसलिए जो है उदासीनता वक्र की सहायता से हम केवल इतना कह सकते हैं कि उपभोक्ता को एक संयोग से प्राप्त उपयोगिता दूसरे संयोग से प्राप्त उपयोगिता के समान है, उससे अधिक है या कम है, परंतु यह नहीं बता सकते कि पहले संयोग से प्राप्त उपयोगिता का स्तर दूसरे संयोग से प्राप्त उपयोगिता की उपयोगिता से कितना कम है या अधिक है, मतलब यह इसकी मात्रा नहीं बता सकता या यह उपयोगिता की माप नहीं कर सकता। बस इतना कह सकता है कि इसे कम या इसे जो है दूसरे संयोग से कम उपयोगिता प्राप्त हुई है, अधिक अधिक प्राप्त हुई है, उसी के समान प्राप्त हुई है। तो फ्रेंड्स ये रहा तटस्थता वक्र विश्लेषण या उदासीनता वक्र विश्लेषण या अंधमान वक्र विश्लेषण की व्याख्या। अब आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अब इसके अगले वीडियो में मैं जो है इस नियम की मान्यताओं को बताऊंगा, फिर, फिर इस उदासीनता वक्र की विशेषताओं को बताऊंगा। जितने भी टॉपिक है उसको मैं क्रम से लेकर के चलूंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए मैं आपका एक बार फिर से धन्यवाद देता हूं। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा फ्रेंड्स, और अपने कमेंट जरूर दीजिएगा कि वीडियो कैसा लगा या क्या कमी रही, क्या अपनी फीडबैक दीजिएगा कि क्या कमी रही, क्या सुधार करने की आवश्यकता है और कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से धन्यवाद देता हूं। Thank you.